सचिन पायलट के समर्थक 11 जून को पायलट के दौसा पहुंचने का इंतजार कर रहे हैं। 11 जून को सचिन पायलट के पिता स्वर्गीय राजेश की पुण्यतिथि है। इस मौके पर सचिन पायलट दौसा पहुंचकर कई कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। पिता को श्रद्धांजलि देने के बाद सचिन पायलट दौसा के गुज्जर छात्रावास पहुंचकर पिता राजेश पायलट की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे। कुछ न्यूज चैनल्स और अखबारों में ऐसी खबरें भी आई थी कि 11 जून को सचिन पायलट नई पार्टी बनाने का ऐलान भी कर सकते हैं, लेकिन इन अटकलों पर अलकमान की ओर से विराम लग चुका है। कांग्रेस प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने भी ऐसी अफवाहों पर हैरानी जाहिर की थी। वैसे 11 जून को हर साल सचिन पायलट अपने पिता राजेश पायलट की पुण्यतिथि पर दौसा में एक बड़ा कार्यक्रम करते हैं। हर साल कुछ इसी तरह के कयास भी लगते हैं कि सचिन पायलट 11 जून को कुछ बड़ा करने वाले हैं। लिहाजा इस बार भी कुछ इसी तरह के कयासों का बाजार गर्म है। फिलहाल सचिन पायलट के समर्थक उनके पिता राजेश पायलट की पुण्यतिथि के कार्यक्रम की तैयारियों में व्यस्त है। भंडारा में जिस जगह पर राजेश पायलट का एक्सीडेंट हुआ था, वहां उनकी याद में एक स्मृति स्थल बनाया गया था। राजेश पायलट की एक प्रतिमा भी लगाई गई थी। हर साल लोग यहां आकर अपने नेता को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। अब सचिन पायलट के समर्थकों की नजर 11 जून पर है, जब सचिन पायलट दौसा आएंगे और सभा को संबोधित करेंगे। पायलट अपने लोगों के बीच आकर क्या बोलेंगे, उनका अगला कदम क्या होगा, इस पर सबकी नजरें टिकी है। सचिन पायलट के कार्यक्रम को लेकर जयपुर से लेकर दिल्ली तक चर्चा हो रही है।